नमस्कार दोस्तों, मैं TAROT POOJA VERMA लेकर आई हूँ 26 दिसंबर 2021 का राशिफल अपने टैरोस के द्वारा। बात करते हैं एरिस यानी कि मेष राशि के बारे में। हमारे तीनों cards health, wealth and relationship के क्या बताना चाहते हैं। हेल्थ में लिटिल बिट हर्डल्स रहेंगे, कल हल्का सर्दी जुकाम, मानसिक तनाव बना रहेगा। उसके बाद बात करते हैं वेल्थ, जहाँ उम्मीद है वहाँ से पैसा ज़रूर आएगा, जहाँ उम्मीद नहीं है वहाँ से भी आ सकता है। उसके बाद बात करते हैं आपके रिलेशनशिप। कल के दिन आपके रिलेशनशिप बहुत बढ़िया रहेंगे, आपका दाम्पत्य जीवन बहुत सुखी रहेगा। बात करते हैं टॉरस राशि यानी कि वृष राशि क्या कहते हैं हमारे टैरो कार्ड्स वृष राशि के बारे में। कल आपका दिन हेल्थ के मामले में बिल्कुल ठीक रहेगा, बहुत आरामदायक स्थिति में रहेंगे, बहुत एंजॉय करेंगे कल के दिन। उसके बाद बात करते हैं आपके पैसों की। कल के दिन पैसा थोड़ा रुक रुक कर आएगा, कहीं ना कहीं स्टक हो सकता है, लेकिन आपकी अपनी सूझबूझ से आपका रुका हुआ पैसा शाम होने तक वापस आने की उम्मीद भी बन सकती है। उसके बाद बात करते हैं आपके रिलेशनशिप की। डेफिनेटली आपका रिलेशनशिप कल के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है, प्यार मोहब्बत सामंजस्य जो है वो आपका बना रहेगा। आइए बात करते हैं जेमिनी यानी कि मिथुन राशि के बारे में हमारे टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। मिथुन राशि वालों, कल का दिन आपके लिए स्वास्थ्य की नज़र से बहुत अच्छा है, बहुत बेहतर है, बहुत बढ़िया फील करेंगे कल के दिन। और उसके बाद बात करते हैं आपके वेल्थ की, पैसों की। एक नया प्रपोज आपको मिल सकता है, प्रपोजल आ सकता है, अपॉर्चुनिटी आ सकती है किसी नए काम के लिए। उसके बाद बात करते हैं आपकी रिलेशनशिप की। कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में एक ठहराव सा आ गया है और मैं यही कहूँगी जहाँ पर आपका रिकॉन्साइल होना है वहाँ होने के चांसेस बन रहे हैं। ये बात करते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि के बारे में। आइए जानते हैं हमारे टेरो कार्ड्स क्या कहना चाहते हैं। कर्क राशि वालों, कल के दिन हेल्थ जो है वो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत परेशान कर सकती है। किसी की कही हुई बात चुभ सकती है, उसकी वजह से मानसिक तनाव बन सकता है। और उसके बाद बात करते हैं आपके पैसों की। कल के दिन पैसा स्टक हो सकता है, ज़रूरत के लिए किसी के आगे हाथ फैलाने की नौबत भी आ सकती है। और उसके बाद बात करते हैं आपके रिलेशनशिप की। रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं ठहराव है, बात बन नहीं रही, कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन में उथल-पुथल कल के दिन रहेगी।
बात करते हैं लियो यानी कि सिंह राशि के बारे में। आइए जानते हैं सिंह राशि के टैरो कार्ड्स कल के बारे में क्या कहते हैं। सिंह राशि वालों, कल का दिन बहुत अच्छा रहेगा, मूड्स आपके बहुत अच्छे रहेंगे, खुशनुमा रहेगा कल का सारा दिन। और उसके बाद बात करते हैं आपके धन दौलत की यानी कि पैसे की, तो कल के दिन पैसे आपकी जेब में बहुत सारे आने वाले हैं। और उसके बाद बात करते हैं आपके रिश्तों की, मस्ती टाइम, प्यार मोहब्बत, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ, कल का दिन आप काफ़ी इंजॉय करने वाले हैं। आइए बात करते हैं वर्गो यानी कि कन्या राशि। आइए जानते हैं कन्या राशि के बारे में हमारे टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। कन्या राशि वालों, कल के दिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा अपने मानसिक तनाव की वजह से अपने आप को लो फील करेंगे। और उसके बाद बात करते हैं आपके पैसों की। कल के दिन कहीं से मदद मिलने वाली है और आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होने वाला है। और उसके बाद बात करते हैं आपके रिश्तों की। रिश्तों में कहीं ना कहीं अधीनता है, यानी कि जहाँ से रिश्तों में आपको प्यार चाहिए वहाँ आपको कल प्यार नहीं मिलने वाला। आइए बात करते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि के बारे में। आइए जाने हमारे टेरो कार्ड्स हमें क्या बताना चाहते हैं। लिब्रा राशि वालों, कल का दिन हल्का सा मूड ऑफ, हल्का सा मूड ऑन, यानी कि कभी खुशी कभी गम रहेगा। और उसके बाद बात करते हैं आपके धन की, तो कल के दिन खर्चा ही खर्चा होगा, धन आने के चांसेस थोड़े कम बन रहे हैं। उसके बाद बात करते हैं आपके रिलेशनशिप की। रिलेशनशिप के बारे में मैं एक ही बात कहना चाहूँगी, कल के दिन धोखा मिलने के चांसेस हैं, तो बहुत करीबी अपनों से थोड़ा सा बच के रहिए। आइए बात करते हैं स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक राशि के बारे में। आइए जाने हमारे टेरो कार्ड्स क्या कहना चाहते हैं। वृश्चिक राशि वालों, कल के दिन आपकी हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, बहुत अच्छा महसूस करेंगे आप और कल के दिन आपके पास पैसे भी आने वाले हैं, जेब मालामाल रहेगी कल आपकी। और उसके बाद बात करते हैं आपकी रिश्तों की। रिश्तों में तो मजबूती दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और कल का दिन आपका दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आइए बात करते हैं सजिटेरियस यानी कि धनु राशि के बारे में। आइए जानें धनु राशि के बारे में हमारे कल के लिए TAROT CARDS क्या कहना चाहते हैं। धनु राशि वालों, कल के दिन तो कहीं ना कहीं हजल बजल रहेगा, सर्दी जुकाम सिर दर्द रह सकता है। और उसके बाद बात करें आपके पैसों की, तो आपका काम घर बैठे भी चलता रहेगा, पैसे आपके पास आते जाते रहेंगे। कल का वेल्थ आपका बढ़िया रहेगा। और उसके बाद रिलेशंस, रिलेशंस में तो आपके बढ़ोतरी होती जा रही है, दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हो वो भी बहुत अच्छा रहेगा और कोई भी आपको प्रपोज कर सकता है।
आइए बात करते हैं capricorn यानी कि मकर राशि के बारे में। आइए जानें मकर राशि के बारे में TAROT CARDS हमारे क्या बताना चाहते हैं। मकर राशि वालों, कल का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, अच्छा फील करेंगे। मानसिक तनाव से काफ़ी दिनों से जो चल रहा होगा उससे निजात मिलेगी। उसके बाद बात करते हैं आपके पैसों की, वेल्थ की। तो कल के दिन ठीक ठीक रहेगा, आएगा भी और जाएगा भी, जितना आएगा उतना ही कल के दिन खर्च भी हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं रिश्तों की। अगर रिश्तों में आप करेंगे जजमेंट्स यानी कि सामने वाले को परखेंगे तो आपको रिजल्ट्स कुछ खास अच्छे नहीं मिलने वाले। आइए बात करते हैं aquarius यानी कि कुंभ राशि के बारे में। जानते हैं हमारे TAROT CARDS हमें क्या बताना चाहते हैं। कुंभ राशि वालों, कल का दिन आपका अच्छा रहेगा, तबीयत ठीक रहेगी और कहीं ना कहीं खुशनुमा माहौल रहेगा कल के दिन। और उसके बाद बात करते हैं आपकी वेल्थ की, तो डेफिनेटली पैसे आपकी जेब में ज़रूर आएंगे, कारोबार बढ़ेगा और सोचा हुआ काम भी बनने की उम्मीद है। उसके बाद बात करते हैं रिश्तों की। रिश्ते बहुत बढ़िया रहेंगे कुंभ राशि वालों, कल का दिन आपका रिश्तों के लिए बहुत बढ़िया दिन है। आइए बात करते हैं pisces यानी कि मीन राशि के बारे में। हमारे TAROT CARDS हमें क्या बताना चाहते हैं। मीन राशि वालों, कल का दिन हेल्थ को लेकर थोड़ा सचेत रहना। अ, ठंड, सर्दी, जुकाम ये हो सकता है। मन थोड़ा सा आपका अव्यवस्थित रह सकता है। और उसके बाद बात करते हैं आपके पैसों की यानी कि वेल्थ की। बहुत सारे स्ट्रेस के बाद कल आपकी जेब में पैसे आ सकते हैं, लेकिन पूरा दिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई मानसिक तनाव बना रहेगा आपकी वेल्थ को लेकर। और उसके बाद बात करते हैं आपकी रिलेशनशिप की। सब कुछ होने के बाद भी एक परेशानी होगी जो आपके मन को खटकती रहेगी। Thank you for watching this video. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।